तो न्यू वीडियो। तो आज इस वीडियो में अपन रिव्यू करने वाले हैं Xiaomi का G T by L F five जो कि China Rom पे बेस्ड है अपने poco x3 device में। तो MIUI का रोम है, तो ये रोम का परफॉर्मेंस कैसा है सब डिटेल में देखेंगे अपन। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दो, लेटेस्ट अपडेट मिलते रहते। तो सबसे पहले अपन अबाउट सेक्शन पे चले जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं GT का लोगो शो करता, MIUI version G T by L F five, Xiaomi का twelve point zero point nine stable अपने को मिला था, MIUI 13 ये नहीं है, MIUI 12 अपने को मिलता। ऑल स्पेक्स पे जाएंगे अपन, तो इधर अपने को कोई भी मेमोरी एक्सटेंशन नहीं मिलता। मई फर्स्ट का अपने को सिक्योरिटी बैच मिल रहा था, एंड्रॉइड वर्जन 10 अपने को मिलता, थोड़ा पुराना वर्जन है। कर्नल स्टॉर्म बेकर का मिला था, पफ का कर्नल इधर नहीं है, स्टॉर्म बेकर का कर्नल है। तो बैक आएंगे अपन। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग में अपने को कोई भी लैग नहीं मिलता, एकदम स्मूथ इधर एनिमेशन है। देख सकते हैं यूआई में कोई भी अपने को लैग नहीं मिलता, एकदम स्मूथ यूआई अपने को मिल जाता। डायलर इधर अपने को MIUI का मिलता, कॉल रिकॉर्डिंग सपोर्टेड है कि नहीं अपन चेक कर लेंगे। तो कॉल रिकॉर्डिंग अपने सपोर्टेड है, विदाउट अनाउंसमेंट आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। MIUI का डायलर है तो बहुत अच्छी बात है ये। और कंट्रोल सेंटर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अपने को कंट्रोल सेंटर मिल जाता। MIUI 12 का इधर कंट्रोल सेंटर है। रिसेंट ऐप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अपने को रिसेंट ऐप मिल जाते हैं। बेसिक सेटिंग चेक कर लेंगे अपन। लॉक स्क्रीन पे जाएंगे, रेस्ट टू वेकअप ऑप्शन मिल जाता, डबल टैप टू वेक अपने को ऑप्शन मिल जाता। लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट्स अपने को मिलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्मेट्स है। चार्जिंग एनिमेशन अपने को मिल जाते हैं, ग्लो फ्लो वेब सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो बैक आएंगे अपन, डिस्प्ले पे जाएंगे, डार्क थीम व्हाइट थीम बहुत अच्छा वर्क कर रहा है अपना। रीडिंग मोड अपने को मिल जाता, कलर्स की में अपने को ये सब कलर्स मिल जाते हैं। डिफरेंस रेट भी तो चेक करा देता हूँ मैं, तो सिक्सटी वन ट्वेंटी पे स्विच कर सकते हैं, नाइन्टी एट इधर अपने को नहीं मिलता। तो अपन बैक आएंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे अपन जाएंगे, तो हैप्टिक्स बहुत अच्छा वर्क कर रहा है अपने इधर। एडिशनल सेटिंग में अपने को ये सब ऑप्शन मिल जाते हैं, साउंड इफेक्ट्स का अपने को ऑप्शन मिल जाता। होम स्क्रीन पे अपन जाएंगे तो यहाँ पे अपने को पोको लॉन्चर मिला था, home screen classic with app drawer आप सेट कर सकते हैं, double tap to lock screen का अपने को ऑप्शन मिल जाता। और यहाँ पे लेआउट देख सकते हैं, minimum four cross six, maximum six cross seven तक रख सकते हैं। आइकॉन साइज आप सेट कर सकते हैं, स्टाइल्स अपने को मिल जाते हैं, अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स का अपने को ऑप्शन मिला था, वर्टिकली हॉरिजॉन्टली अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, मेमोरी स्टेटस को इनेबल कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन अपने को मिल जाते हैं। वॉलपेपर पे जाएंगे अपन, तो यहाँ पे अपने को वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। ये MIUI 13 का अपने को वॉलपेपर मिल जाता, सुपर वॉलपेपर्स भी अपने को मिल जाते हैं। यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेना, देख सकते हैं सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट अपने को मिल जाता है इसमें। और यहाँ पे ऑनलाइन वॉलपेपर्स भी अपने को मिल जाते हैं। तो बैक आएंगे अपन, थीम्स पे जाएंगे तो यहाँ पे अपने को चाइना के थीम्स मिल जाते हैं, बहुत अमेजिंग इधर थीम्स है, अप्लाई कर सकते हैं इधर। बैटरी एंड परफॉर्मेंस पे अपन जाएंगे, बैटरी बैकअप मैं बोल सकता हूँ एवरेज है, उतना खास मेरे को देखने को नहीं मिला। यहाँ पे बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जा रही थी, तो बैटरी सेवर का अपने को ऑप्शन मिल जाता, अल्ट्रा बैटरी सेवर अपने को ऑप्शन मिल जाता। फास्ट चार्जिंग इसमें सपोर्टेड है। एडिशनल सेटिंग पे जाएंगे अपन, वन हंड्रेड मोड अपने को मिलता, क्लियर स्पीकर का ऑप्शन भी अपने को मिल जाता। स्पेशल फीचर्स में हम लोग game turbo, video tool box, floating windows, second space, MIUI lab, light mode अपने को मिल जाता। तो ये सब अपने को ऑप्शन मिल जाते हैं। सेफ्टी नेट चेक कर लेंगे अपन, पास्ट होता है कि नहीं देख लेंगे, रन टेस्ट पे अपन टैप करेंगे तो इधर सेफ्टी नेट अपना बाय डिफॉल्ट फील्ड है, बैंकिंग ऐप इसमें रन नहीं कर सकते और डिवाइस अपना not certified रहता।
DRM info के अंदर अपने को वाइड वन एल वन मिलता, सिक्योरिटी लेवल एल वन है। और रैम मैनेजमेंट चेक कर लेंगे अपने को कैसा मिलता, तो देख सकते हैं सिक्सटी फाइव परसेंट तक जा रहा, जो कि अपन एवरेज बोल सकते हैं। और गीक बेंच के स्कोर्स में इधर चेक करा देता हूँ, देख सकते हैं सिंगल कोर फाइव हंड्रेड सिक्सटी और मल्टी कोर सिक्सटीन सिक्सटी सेवन अपने को मिलता। तो स्कोर्स इधर बहुत ज़बरदस्त है। इसमें अपने को M I Y camera inbuilt मिल जाता, सारे फीचर्स इधर सही से वर्क कर रहे कि नहीं अपन डिटेल में देख लेंगे। तो video recording one zero zero P sixty F P S four K thirty F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। और पोर्ट्रेट अपना बहुत अच्छा वर्क कर रहा। स्लो मोशन भी अपन चेक कर लेंगे, तो स्लो मोशन भी अपना बहुत अच्छा वर्क कर रहा। सिक्सटी फोर मेगा पिक भी चेक करा देता हूँ, देख सकते हैं वर्किंग है। फ्रंट कैमरा भी अपन चेक कर लेंगे, फ्रंट कैमरा भी बहुत अच्छा वर्क कर रहा अपना। तो कैमरा के सारे फीचर्स अपने को वर्किंग मिल जाते हैं। और इसमें अपने को एम आई वाई गैलरी का सपोर्ट मिल जाता, थीम स्टोर अपने को वर्किंग मिल जाता, इसमें अपने को चाइना थीम्स मिल जाते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे अपने को एम आई वाई ट्वेल्व के विजेट्स मिल जाते हैं। C P U throttling check कर लेंगे अपन, तो ग्राफ इधर देख सकते हैं। मैक्सिमम अपने को one lakh forty six thousand G I P S मिला था, average one lakh forty thousand G I P S तक है, minimum one lakh twenty four thousand G I P S मिला था। तो परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा मिलता है इसमें अपने को। तो अब देख लेंगे इसमें अपने को गेमिंग एक्सपीरियंस कैसा मिलता। बीजीएमआई खोल लेंगे अपन, ग्राफिक्स पे मैं जाके बताता हूँ अपने को क्या ग्राफिक्स मिलते हैं। तो देख सकते हैं स्मूथ और अल्ट्रा अपने को ग्राफिक्स मिल जाते हैं। नाइन्टी एफ पी एस अनलॉक नहीं है, अल्ट्रा पे गेमिंग कर सकते हैं। एक मैच भी खेल के बताता हूँ परफॉर्मेंस कैसा है मालूम चल जाता। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो इधर अपने को कोई भी मेजर लैग नहीं मिलता, हल्के से इधर फ्रेम ड्रॉप्स अपने को मिल जाते हैं। अगर हॉट ड्रॉप्स ले रहे हैं तो ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप्स होते हैं। और इसमें मेरे को बैटरी ड्रेन इशू देखने को मिला, बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जा रही थी और कोई भी इधर मेरे को हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे गेमिंग कर रहा हूँ फिर भी इधर बहुत ज़बरदस्त गेम प्ले मेरे को मिला। मेजर जो ड्रॉबैक है इसमें बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जाती, तो बैटरी बैकअप के बेसिस पे देखेंगे तो बहुत बेकार रोम है ये, लेकिन गेमिंग परफॉर्मेंस में कोई भी अपने को इफेक्ट नहीं पड़ता, बहुत ज़बरदस्त इसका परफॉर्मेंस है। स्टेबल अपने को फोर्टी एफ पी मिल जाता। रोम का लिंक मैं टेलीग्राम चैनल पे दे देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। अगर टेलीग्राम चैनल को अब तक ज्वाइन नहीं करे तो ज्वाइन कर लो। इधर जितने भी कस्टम रोम poco x3 के वो सारे रोम्स का इधर आपको लिंक मिल जाता। और कुछ भी डिस्कस करना रहा तो उधर डिस्कशन चैनल भी है, यहाँ पे आके डिस्कस कर सकते हैं। इधर मैं सबको रिप्लाई कर दूँ। तो अगर रिव्यू हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो। इन फ्यूचर में बहुत ज़बरदस्त रोम का रिव्यू लेके आने वाला हूँ, तो मेक श्योर करना कि बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।